तो जिन वैक्तियों को पुराना नजला पुराना जुखाम सुबह सुबह छीके आती है नाग भेती है और ऐसे वैक्तियों को हमेशा ऐसा लगता है कि मेरे गले के अंदर में कुछ आटक गया कुछ फस गया है जिन वैक्तियों को हमेशा बलगम बाहर गिरता है या फिर अंद नही शुपाय को बना के रख लेना है। इतना जबर्दस फायदा करेगा कि दूसरी दवाई लेना बूल जाओगे। इसमें आपने चोटी पीपल 25 ग्राम, सोट 25 ग्राम और काली मिर्च 25 ग्राम की समभात के मातरा में आप लेके आए। इनको अच्छे से ग्राइंड करिए, पीस के पाउडर बनाके छनी में से चानके मिक्स करके किसी एर टाइट कंटेनर के अंदर में डालके आप इसको रखिए अब शैकंड चीज आपने ले क्या नहीं है ओरिजिनल शहद अगर आपको ओरिजिनल फोम में कहीं पर मिल जाता है तो ओरिजिनल छोटी मदुमक्ही का जैसा मैं अपनी हर इक वीडियो में आपको एडवाइज करता हूँ छोटी मदुमक्ही का शहद आप रखिए अगर शहद ओरिजिनल फोम में नहीं मिलता है तो आप डिबबा बन शहद का इस्तिमाल करिए उसमें फायदा थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलेगा लेकिन रखिए अनुद करना है यानगे चाठ के सेवन करना है और दो पहर के अंदर में एक चम्मच तुल्सी का ताजा रश आप निकालिए उसको आप सेवन करिए खाना काने के बाद में ना बल्गम बनेगा ना कफ़ बनेगा ना खहसी होगी ना जुखाम होगा पुराना नजल मैंने दे दिया हर प्रोल्डम आपकी बिल्कुल 100% रूप से जड़ से मिड़ जाएगी कुछ दिन मात तर इसको इसको इस्तिमाल करना चाहिए और जिन वेक्तों को नजला बिगड़ चुका है पुराना दमा तक की प्रोल्डम में एफेक्टिव ही रेमडी है तो इसका इसका काल हर एक को करना चाहिए तो दोस्तों अगर जानकारी चाहिए लगे तो लाइक और शेर भी जुरूर करेगा और ऐसी जानकारी दुबार आने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और एफेंटी वाले बटन को जुरूर पैस करें ताकि फ्यूचर में हर वीडियो का नोटिफ कि अधर आनल來,涂ना हर नोटी जानकारी जिए प्युरूरत